Welcome to the Stylish Coder. उम्मीद है कि आप सब बढ़िया होंगे। आज का हमारे पास क्वेश्चन है Simplify Path, एक LeetCode का Medium लेवल का ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हमारे पास एक String होगी पाथ करके, विच इज़ एब्सोल्युटली पाथ, जो स्टार्ट हो रही है हमारे स्लैश से टू अ फाइल और directory in the Unix style file system, जिसको अपने को कन्वर्ट करना हुआ है कॉनिकल पाथ में, ठीक है। तो लाइक जिनको नहीं पता है एब्सोल्यूट पाथ क्या होता है, कॉनिकल पाथ क्या होता है, तो डोंट वरी, इन्होंने नीचे हिंट दे रखी है, अपने को उसको फॉलो करके करना है, ठीक है। तो यू जो हमारा फाइल सिस्टम होता है, पीरियड जो मतलब डॉट होता है हमारा, ये हमारा रिप्रेजेंट कर रहा होता है करंट डायरेक्टरी को, और जो डबल पीरियड होता है ये हमको बता रहा होता है कि हमको एक स्टेप जंप करनी है, ठीक है। और लाइक हमारे पास मल्टीपल स्लैश जो ऐसे स्लैश होंगे ये हमको रेफर कर रहे होते हैं सिंगल स्लैश को, ठीक है। तो और जो ट्रिपल डॉट आ रहे होते हैं, मतलब हमारे पास दो डॉट से ज़्यादा आ रहे होते हैं, तो अपन उसको has an a single has an a name treat कर सकते हैं, ठीक है। और इन्होंने कॉनिकल पाथ के लिए हमने वो बता रखा है, जो भी पाथ हमारा हो वो स्टार्ट स्लैश से हो, और उसके अंदर जो भी दो पाथ होंगे तो उसके बीच में उसको सेपरेट स्लैश से हो रहा हो, ठीक है। एंड में उसके स्लैश नहीं आना चाहिए, ठीक है, नहीं आएगा। और like the path only contains directory path, मतलब जो भी हमारे पास डायरेक्टरी का पाथ है अगर उसके अंदर डॉट या डबल डॉट आते तो अपन उसको रख सकते हैं, अदरवाइज अपन उसको नहीं रखेंगे, ठीक है। तो लाइक अगर अपन इसको समर अप करते हैं कि क्वेश्चन में होना क्या चाहिए, क्वेश्चन क्या चाहता है, तो लाइक जो हमारा यूनिक सिस्टम है, ठीक है, इसके अंदर ये सिंगल, ये डबल स्लैश, ये हमको सिंगल स्लैश रिप्रेजेंट कर रहा होता है किसको, जो हमारी करंट डायरेक्टरी चल रही होती है, ठीक है। और जो डबल स्लैश होता है ये हमको बता रहा होता है, लाइक अगर हमारा पाथ कुछ ऐसा पाथ है, लाइक यहाँ पे कुछ है और यहाँ पे लाइक अपन ए और बी लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है। और अब इसके बाद मेरे पास क्या आता है, ये डबल स्लैश आता है, तो इट मीन्स जो मेरे पास ये वाला जो लास्ट वाला पाथ होगा इसको अपने को बाहर करना, मीन्स कि एक स्टेप अपन बैक में जा रहे होंगे, ठीक है। तो लाइक अगर डबल स्लैश आया तो ये हमारा कन्वर्ट हो जाएगा लाइक इस टाइप के पाथ में, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद जब हमारे पास डबल स्लैश आते हैं, लाइक इस टाइप के दो स्लैश आएंगे, तो इसको अपन as an a single slash treat कर रहे होंगे, ठीक है। तो और अगर हमारे पास लाइक दो से ज़्यादा डॉट होते हैं, मीन्स तीन डॉट हो जाते हैं या इससे ज़्यादा हो जाते हैं, तो अपन इसको has an a name treat कर रहे होंगे, पाथ का नेम ट्रीट कर रहे होंगे, ठीक है। अब नीचे कॉनिकल पाथ की बात करते हैं, तो ये कह रहे हैं कि लाइक जो भी मेरे पास पाथ है, लाइक मेरे पास जो पाथ ऐसे दिया हुआ है, तो इसको अगर मैं इसमें कन्वर्ट करूँगा तो मेरा पाथ कुछ ऐसा बनेगा, ए स्लैश करके बनेगा, ठीक है। अगर मेरे पास पाथ कुछ ऐसा भी दे दिया तो ये मेरे लिए क्या होगा कि ये कुछ ऐसा रिटर्न हो रहा होगा, ठीक है। लाइक और जो मेरे पास अगर ए बी है, लाइक ऐसा है, तो ये मेरे लिए जो बनेगा मीन्स जो इनके सेपरेशन में होगा वो स्लैश से सेपरेट हो रहा होगा, ठीक है। और लाइक जो एंड में एंड में स्लैश नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो लाइक जो मेरा ये ए ऐसा लिखा होगा, ठीक है, ये ऐसा होगा, इसके एंड में स्लैश नहीं आना चाहिए, ठीक है। और इन दोनों पाथ की जो भी फाइल नेम होती है वो कुछ ऐसी होती है, ए डॉट बी, तो भी वो एक्सेप्टेड है, या डबल डॉट आएगा तो भी एक्सेप्टेड है। सिर्फ वो सिंगल पॉइंट से अगर ऐसे स्टार्ट हो रही होगी तो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे होंगे, ऐसे स्टार्ट हो रही होगी तो उसको अपन एक्सेप्ट नहीं कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये था हमारे पास हमारे क्वेश्चन का डिस्क्रिप्शन।
अब चलते हैं अपन इसके एग्जाम्पल की तरफ। तो यहाँ पे अगर हम फर्स्ट एग्जांपल को देखें तो फर्स्ट एग्जांपल में हमारे पास यहाँ पे होम लिखा हुआ है, ठीक है। ये स्टार्ट स्लैश से हो रहा है और एंड स्लैश से हो रहा है, ठीक है। होना क्या चाहिए, स्टार्ट तो सही हुआ, ठीक है, और एंड ये गलत हुआ, तो मीन्स जो इसका आउटपुट होगा वो कुछ ऐसा हो रहा होगा, लाइक होम ऐसे करके लिखा हो रहा होगा, ठीक है। अगर पाथ में देखते हैं तो पाथ में हमारे पास स्टार्टिंग लाइक ये यहाँ पे कुछ वर्ड है, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, डबल डॉट है, ठीक है। डबल डॉट जब भी आएगा तो अपने को क्या करना है, जो भी इसकी स्टार्टिंग का पाथ हो, मीन्स इसके पहले जो भी पाथ आ रहा हो, लाइक यहाँ पे हो, हमारे पास तो कोई पाथ है नहीं तो अपन किसी को रिमूव नहीं कर सकते, तो मीन्स हमारे लिए डबल डॉट को तो अपने को ऐड करना नहीं है, तो हमारा जो पाथ होगा वो कितना हो जाएगा, वो सिर्फ एक स्लैश रह जाएगा, ठीक है। अब इस होम एंड फू को देखो तो लाइक अगर अपन होम को देखते हैं, ठीक है, होम आया हमारे पाथ में तो अपन ने होम को ऐसे करके लिखा, ठीक है, लिख दिया। उसके बाद अगर फू आया, फू के बीच में देखो डबल स्लैश आया, इसको अपने को कैसे लिखना है, सिंगल स्लैश बनाना है फू करके, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, लाइक ये आंसर बन गया। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स है जिनको भी अपन ने डिस्कस कर लिया। अब मूव करते हैं अपन सॉल्यूशन अप्रोच का, सॉल्यूशन अपन कैसे कर रहे होंगे इस प्रॉब्लम का। तो यहाँ पे देखो कि हमको कौन कौन से पाथ की वैल्यूज़ को अपने उसमें रखना है। तो लाइक अगर अपन देखते हैं कि हमको कौन कौन सी वैल्यू को नहीं रखना है, तो हमको फर्स्ट जिसमें सिंगल डॉट हो, सिर्फ सिंगल डॉट हो, इस वैल्यू को ऐड नहीं करना है, ठीक है। जो हमारे पास डबल डॉट आ रही हो, इस वैल्यू को ऐड नहीं करना है, ठीक है, इनको ऐड नहीं करना है, ठीक है, नॉट ऐड करके लिख देते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़, जब भी हमारे पास कौन सी डबल डॉट वैल्यू आए तो जो भी हमारे पास लास्ट पाथ है उसको अपने को रिमूव करना है, लास्ट पाथ को अपने को रिमूव कर देना है, ठीक है, रिमूव कर देंगे, ठीक है। अब तीसरी कंडीशन क्या होती है कि जब भी मेरे पास जो भी String है उसके अंदर ये दोनों कंडीशन को अगर सेटिस्फाई नहीं होता है तो जो भी पाथ होगा उसको अपने को क्या कर देना है, ऐड कर देना है अपने पाथ के अंदर, ठीक है। तो लाइक अगर अपन इस प्रॉब्लम को देखते हैं तो हमारे पास बेसिकली जो भी पाथ होता है, ठीक है, उसके अंदर अपने पास अगर ये डॉट आ रहा है तो मीन्स अपने को इसके पहले वाले को स्किप करना पड़ेगा जो भी आया होगा उसको, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल के लिए अपन किसका यूज़ कर सकते हैं, Stack का, ठीक है। तो लाइक अगर हमारा Stack की अपन बात करते हैं तो अपन यहाँ पे एक एग्जाम्पल को लेते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल में मेरे पास लाइक ये ए है, ठीक है, ये बी डबल स्लैश सी, फिर आ जाता है डबल स्लैश कर डबल डॉट करके डी, फिर सिंगल डॉट, फिर आ जाता है ई, फिर आ जाता है एफ, ठीक है, ऐसा करके कुछ पाथ है, ठीक है। मैंने यहाँ पे एक Stack बना लेता हूँ मैं, ये मेरा Stack हो गया, ठीक है। इस Stack के अंदर फर्स्ट में क्या आया मेरे पास, ए आया, तो मैंने ए को डाला, ठीक है। लाइक मेरे पास ये String थी, ठीक है, इस String को मैं क्या कर देता हूँ, स्प्लिट करवा देता हूँ, किससे स्प्लिट करवाता हूँ, सिंगल स्लैश से। मीन्स अब मेरे पास क्या हो जाएगा, एक ये पार्ट, ये पार्ट, या आई थिंक यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, ये ऐसे करके मेरे पास पाथ आ रहा होगा, ठीक है।
तो लाइक फर्स्ट मैंने देखा ए को डाला, ठीक है, उसके बाद दूसरा पार्ट क्या होगा, बी होगा, ठीक है। तीसरा पार्ट देखो क्या है, नल। क्या मुझे इस नल को ऐड करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो मीन्स लाइक मैं जो इसको बोलता हूँ, जो मेरा एस है, ठीक है, जो मिनिमम पार्ट है वो मेरा अगर नल होता है तो उस केस में भी मुझे उसको ऐड नहीं करना। अगर equal to equal to null है तो उस केस में मुझे इसको भी ऐड नहीं करना है, ठीक है। एक कंडीशन ये हो गई। फिर हम जाते हैं सी, सी को ऐड कर सकते हैं, हाँ जी कर सकते हैं, कर लिया। फिर हमारे पास दो डॉट आते हैं, ठीक है, ये दो डॉट आए, इनको मुझे क्या नहीं करना है, इसको मुझे ऐड नहीं करना है, ठीक है। अगर मेरे पास S is equal to is equal to double dot है तो इसको भी मुझे ऐड नहीं करना है। बट इसकी एक कंडीशन एक और होती है कि अगर मेरे पास S is equal to double dot है तो मेरे पास जो भी Stack के अंदर टॉप में होगा, मीन्स जैसे सी पड़ा है, सी को रिमूव करना है, तो लाइक जो Stack का होगा उसको अपन क्या कर रहे होंगे, पॉप कर रहे होंगे, ठीक है, ठीक है। अगर इसमें आपने को चेक भी करना पड़ेगा, Stack हमारा क्या नहीं होना चाहिए, एम्प्टी नहीं होना चाहिए, उस कंडीशन को भी अपन यहाँ पे चेक करेंगे। तो अपन करेंगे मीन्स फर्स्ट में अपन इसको चेक करेंगे, अगर ये हमारी ट्रू नहीं होती तो सेकंड में अपन इसको चेक करेंगे, ठीक है। तो मीन्स अगर डबल डॉट आया तो हम क्या कर देंगे, सी को हमारे Stack से बाहर निकाल दिया, ठीक है। अब सिंगल डॉट आया तो फर्स्ट कंडीशन तो हमें सेटिस्फाई नहीं होगी, सेकंड कंडीशन सेटिस्फाई होगी, तो मीन्स हम इसको भी ऐड नहीं करेंगे। फिर हम जाएंगे ई के पास, ई को ऐड कर देंगे अपन इसके अंदर। फिर अपन जाएंगे एफ के पास, एफ को ऐड कर देंगे। फिर यहाँ पे डबल स्लैश है, मीन्स कि अपन ने इसको स्प्लिट किया था तो यहाँ से अपने को क्या मिल रहा होगा, नल। तो लाइक हमारी नल वाली कंडीशन भी यहाँ से सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। यहाँ पे मैं एक को लिखना भूल गया था, S is equal to empty होता है तब भी अपने को ऐड नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास क्या एम्प्टी मिला, ठीक है, ऐड नहीं करना, नहीं करना, ठीक है। तो जो मेरे पास फाइनल एलिमेंट बचेंगे वो क्या होंगे, ए होगा, बी होगा, ई होगा, एफ होगा। अब मुझे इससे क्या कर देना है, पाथ बना देना है। मीन्स मेरा जो पाथ है वो स्टार्ट कहाँ से हो रखा है, एक सिंगल हैश स्लैश आगे आएगा, फिर ए आएगा, ठीक है। अब जो दूसरा पाथ आएगा उसमें मेरे पास बी आ रहा होगा, ठीक है। फिर मेरे पास क्या आ रहा होगा, ई आ रहा होगा, ठीक है, फिर एफ आ रहा होगा, ठीक है। तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको मैं रिटर्न कर सकता हूँ, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल सी अप्रोच थी, इसमें अपन Stack का यूज़ करेंगे। लाइक जो जो अपन ने तीन कंडीशंस देखी कि फर्स्ट कंडीशन में अपन ये चेक, फर्स्ट कंडीशन में अपन चेक कर लेंगे क्या जो मेरे पास स्प्लिट करने के बाद जो एस है अगर उसमें दो बिंदी है, मतलब दो डॉट है और Stack हमारा एम्प्टी नहीं है तो हम उसमें पुल करवा देंगे किसको, जो उसके पहले एलिमेंट आया होगा पाथ के अंदर उसको, ठीक है। उसके बाद अगर वो कंडीशन ट्रू नहीं होती तो अपन ये कंडीशन देखेंगे कि डबल डॉट, सिंगल डॉट या नल है तो हम उसको हमारे Stack में ऐड नहीं करेंगे। तीसरी कंडीशन होगी कि मतलब इनके अलावा कुछ भी होता है तो उसको अपन ऐड कर देंगे, ठीक है। फिर जब Stack हमारा जो बचेगा इस Stack को अपने को क्या करना पड़ेगा, String में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए अपन इसको करते हैं कोड में। तो यहाँ पे फर्स्ट में अपन बना लेते हैं अपना Stack, ठीक है। Stack अपना किस टाइप का हो रहा होगा, String के टाइप का हो रहा होगा, ठीक है। ये String हो गई, इसको नाम अपन Stack ही देते हैं, ठीक है, न्यू Stack, ठीक है। ये बन गया अपना Stack. अब हमारे को क्या करना है, Stack के अंदर जो भी हमारे पास पाथ है उसके अंदर अपने को स्लैश से उसको डिवाइड करना है, देन उसको ऐड कराना है, ठीक है। तो लाइक अपन इसको थोड़ा सा करते हैं, इस टाइप का स्लैश होगा अपने पास, ठीक है। तो फॉर लूप लगाओ यहाँ पे, ठीक है, एक String जिसको अपन एस टी आर करके बोल देते हैं, ठीक है, कहाँ से आ रही होगी, जो पाथ होगा उसमें से, ठीक है। अपन इसको यहाँ पे स्प्लिट कर देंगे, ठीक है, ये स्प्लिट हो गई, ये अपने स्लैश से हो गई। अब इसके बाद अपने को कंडीशन चेक करनी है, क्या मेरे पास अगर ये जो एस टी आर है इसमें डबल डॉट है, इफ अगर जो मेरा S T R equals double dot है, ठीक है, डबल डॉट है, तो it means अपने को क्या करना है, उसमें से जो Stack के अंदर एलिमेंट होगा उसको रिमूव करवाना है, ठीक है। तो एंड जो मेरी Stack की साइज़ होनी चाहिए, Stack is empty तो नहीं है, ठीक है, एम्प्टी नहीं होगा तब अपन उसमें से क्या करवा देंगे, निकाल देंगे, ठीक है। तो Stack डॉट पॉप करवा दिया, ठीक है, हो गया। इसके अलावा क्या कंडीशन होगी, means double dot single dot या नल होती है तो उस केस में अपने को उसको ऐड नहीं करना है, मीन्स कंटिन्यू कर देना है। तो इफ़ जो मेरे पास Stack, ठीक है, सॉरी Stack नहीं आएगा यहाँ पे, String आएगी, ठीक है, एस टी आर इक्वल्स, ठीक है, अगर नल होती है, ठीक है, ये कंडीशन, या इसके अलावा जो एस टी आर डॉट इक्वल्स मेरा सिंगल डॉट है वो, या जो मेरा S T R equals double dot होता है, तो उस केस में मुझे उसको ऐड नहीं करना है। तो मीन्स जो ये लूप चल रहा है तो इसकी नेक्स्ट पोजीशन पे जाना है, उसको हमने कंटिन्यू कर दिया, ठीक है। अगर इसका एल्स पोर्शन होगा उसमें अपन क्या कर रहे होंगे, Stack के अंदर उस एलिमेंट को ऐड कर रहे होंगे, ठीक है, तो ऐड एस टी आर, ठीक है। तो हमारे पास सिर्फ क्या होंगे, अब हमारे Stack के अंदर एक सिंगल सिंगल एलिमेंट्स आ गए होंगे, ठीक है। तो अपने को अब Stack को क्या करना है कि हमको इस Stack को अब String में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक String बिल्डर बना लेता हूँ, ठीक है, string builder S B is equal to new string, spelling गलत कर दी, बिल्डर, ठीक है, हमारी String बिल्डर बन गई। अब इसके अंदर अपन फॉर लूप लगा लेते हैं, जो भी हमारे Stack के अंदर एलिमेंट्स हैं उन सबको अपन ऐड कर देंगे, ठीक है। तो लाइक ये हमारी String होंगे, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा एस टी आर लेते हैं, कहाँ से आ रहा होगा ये, Stack के अंदर आ रहा होगा, ठीक है। हम इसको ऐसे फॉर लूप से चलाते हैं ना, जिस ऑर्डर के अंदर हमारे Stack के अंदर एलिमेंट्स जाते हैं अपन उसी ऑर्डर से वो सारे एलिमेंट को एग्जिस्ट करते हैं। मीन्स कि अगर अपन इधर एग्जाम्पल में देखते हैं, ठीक है, तो मेरे पास Stack के अंदर होम गया होगा और फू गया होगा, ठीक है। तो अपन इस फॉर लूप से पहले होम को देखेंगे और फू को देखेंगे, ठीक है। अगर हम इसकी जगह डी क्यू का यूज़ कर रहे होते तो उसमें हमारे पास आता फू आता और फिर होम आता, ठीक है। तो लाइक हमारे पास इसमें क्या आएगा, पहले होम आएगा, तो ठीक है अपन उसको लिखो एस बी डॉट एपेंड, ठीक है, और लाइक गलत जगह कर दिया एपेंड, ठीक है। और एपेंड करने से पहले इन्होंने कंडीशन दी थी जो भी हमारा स्टार्टिंग होगा वो कैसे होना चाहिए, स्लैश से होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद जो नेक्स्ट आएगा उसमें अपने को जो डिफरेंस होना चाहिए वो भी स्लैश से होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अपन कर दो, ऐड कर दो, इसमें पहले कर देते हैं स्लैश को, ठीक है, मीन्स कि हमारा स्लैश ऐड होगा। उसके बाद हमारा जो एस बी अपेंड कर रहा होगा किसको, जो हमारे पास एस टी आर होगा उसको, ठीक है। तो मीन्स हमारी String इसके अंदर ऐड हो जाएगी, ठीक है। अब आखिरी में अपने को क्या करना है, रिटर्न करवाना है किसको, हमारे पास जो भी एस बी है डॉट टू String को, ठीक है। जो भी हमारे पास बनी उसको अपन ने रिटर्न करवा दिया। अब यहाँ पे एक केस हमारे पास ये था कि इस टाइप का हमारे पास कुछ होता, ठीक है। तो इस वाले एग्जाम्पल में यहाँ पे देखो हमारे पास क्या है, दोनों डॉट आए। अगर अपन इसको इंसर्ट करवाते तो यहाँ पे ये गया, ठीक है। यहाँ पे स्लैक तो हमारा Stack तो अभी एम्प्टी है तो इसने नीचे वाले में गया तो कंटिन्यू कर दिया। तो इस केस में हमारी Stack की जो साइज़ थी वो क्या है, एम्प्टी है, मतलब Stack में कुछ गया ही नहीं है, बट रिटर्न में स्लैश करना है। तो it means अपन यहाँ पे चेक कर लेंगे क्या कि मेरा जो Stack डॉट जो साइज़ होती है, अगर ये हमारे पास इक्वल टू इक्वल टू क्या होती है, ज़ीरो होती है, ठीक है। तो उस केस के अंदर अपन क्या कर रहे होंगे, यहाँ पे अपन रिटर्न करवाएंगे सिर्फ एक सिंगल स्लैश, ठीक है। अदरवाइज अपन रिटर्न करवा रहे होंगे जो हमारी String बनी होगी, एस बी डॉट String हुआ होगा, ठीक है। तो करो इसको रन, देखते हैं कहीं सिंटेक्स एरर तो नहीं हो गया अपने से कहीं, ठीक है। तीनों के सक्सेसफुल रन हो गए, कर देते हैं इसको सबमिट। तो यहाँ पे हमारा आज का कोड सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। तो अगर हम इस कोड में देखो तो इस कोड में हमने फर्स्ट में यहाँ पे Stack बनाया, ठीक है। इस Stack के अंदर अपन क्या कर रहे हैं कि जो भी हमारे जिस जिसको जो भी हमारे पाथ के अंदर आ सकता है उसको अपन ऐड कर रहे हैं, ठीक है। और इस फॉर लूप के अंदर हमारा बेसिकली हो क्या रहा है कि हमने स्प्लिट करवाया, ठीक है। फॉर लूप हमारा कितने टाइम्स चल रहा होगा, एन टाइम्स चल रहा होगा, ठीक है। उसके बाद अगर नीचे जाते हो एस बी के अंदर जो भी हमारे पास Stack के अंदर एलिमेंट्स होंगे उनको अपन ने किसमें, एस बी में डाला होगा, ठीक है। और ये फॉर लूप भी हमारा कितनी एन टाइम्स चल रहा होगा, ठीक है। तो ये दोनों टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो जो लगाया है ये, ठीक है, अलग अलग है, नेस्टेड है नहीं, तो मीन्स अपन इसको कैसे लिख सकते हैं, N plus N plus N करके, ठीक है। तो मीन्स ये हो जाएगा हमारा टू एन, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई, ये कांस्टेंट है आगे, तो हमारी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, ओ एन करके हो जाएगी, ठीक है। अगर स्पेस की बात करते तो हमारा Stack कितना एन स्पेस ले रहा होगा और जो हमारी String बिल्डर है ये भी हमारा एन स्पेस ले रहा होगा, ठीक है। तो लाइक इसकी भी जो टाइम कॉम्प्लेक्स स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो कितनी हो रही होगी, टू एन हो रही होगी, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करके अपन लिखते हैं तो ये कितना एन हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये था गाइज हमारा आज का सॉल्यूशन। उम्मीद है कि आपको हमारा सॉल्यूशन अच्छा लगा हो। वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो साथ, तब तक के लिए बाय।